अब लोग का सागत है मैं आपका दोस्ता नहीं दें और मैं आज आप लोग के लिए लेके आया हूँ जील रेंकोट का विडियो देख सकते हूँ यह प्रैकेट और यह काफी पूराना प्रैकेट है यह जो रेंकोट है यह मैंने एक साल से यूज कर रहा हूँ आज का वीडियो इसके बारे में है और आज इस वीडियो में मैं बताऊँ गा है ऐक साल का एक साल मैं इसे उज़ किया और इसका प्रैस तभी लगा था तब मैने जब करीदा था तक 17 CR रईस काप्राइस था अभी भी खें में मिल रहा है और तभी जो मैंने वीडियो बना था उसका लिंक में में देढ़ना है उहां से आप पॉस्टि Mirender कि भी कर सकते देख भी सकते हैं तो चलिए आप वीडियो को सुरू करते हैं पहले है इसका पॉजेटिव बात काफ़्ी प्राइज जो इसका प्राइज है प्रीमियम प्राइज उसके हिसाब से काफी अच्छा प्रीमियम नेस आपको मिल रहा है डबल लियार मिलेगा और क्वालिटी काफी अच्छा मिलेगा पर्टेक्ट वाटर्टूप है आपको जो पैंड मिलेगा पैंड में भी डबल लियार ह उसके नीचे डवल लेयर नहीं है, पैंड के इसाब से, पैंड में डवल लेयर खुब नतक है, नीग के उपर तक आपको डवल लेयर है, उसके बाद सिंगल लेयर मिलेगा, but quality कापी अच्छा है, quality में कोई कोंप्रोमाइस नहीं किया गया है, और इसका जो waterproof capacity, waterproof भी कापी अच इसे तेजबारिज में यूज कर सकतो, पुड़ा एकदम leakage proof है, मुझे तो कापी अच्छा लगा, और ये जो रेंपोट है, ये रेंपोट पैंके, आप लॉंग राइट कर सकतो, बाइट चला सकतो, कुछ भी कर सकतो, ठीक है, मतलब कापी तेजबारिज में आप जाके प्रब्लम नहीं है, इसका quality ऐसा ही है, और इसका जो negative बात है, negative है, ये कापी हेवी है, मतलब इसका weight, total weight कापी हेवी है, तो आप इसे देख सकतो, कितना बड़ा बैग है, और इदना ही रहेगा, ये मोल नहीं पाऊगे, तूकि ये कापी हेवी है, इसका quality जिदना अच्छा है, इसके कारण इसका weight भी कापी हच्छा है, तो इसके कारण आपको carry करने के में कापी ज़्यादा दिक्कत आएगा, अब अगर office बगर जाते हो, तो office bag में आप अगर इस raincoat को carry करोगे, तो total bag ही मतलब waste हो जाएगा, मतलब bag का capacity है, capacity पूरा ही raincoat खा लेगा, तो ये ही drawback है, otherwise quality के मामन में कोई problem नहीं है, और एक दिक्कत है, आप अगर हलका बारिस में इसे पहनोगे, तो अंदर से कापी ज़्यादा गडमी होगा, और पसीना से पूरा totally अंदर से भीग जाओगे, मतलब बारिस के पानी अंदर नहीं जाएगा, आप पसीना से पूरा भीग जाओग तो नहीं तो problem आएगा, आपको लगाएगा कि पानी अंदर चला गया है, बट वो पानी नहीं है, वो आपका पसीना है, वो पसीना से आप भीग जाओगे, totally, क्योंकि इतना ज़्यादा waterproofing किया गया है, अंदर से कापी ज़्यादा गडमी होगा, उससे ही आपको पसीना अब दीख जाओगे, तो यही है, overall product कापी अच्छा है, इस price के अंदर कापी अच्छा product है, अगर आप long ride में जाते हो, बाइग लेके, तो आपके लिए perfect product है, यह वाला product, और अब अगर normal use करते हो, उसके लिए भी perfect product है, अब heavy use के लिए भी perfect product है, अब अगर force में काम करते हो तो आपको एक perfect raincoat चाहिए, तो उसके लिए भी perfect raincoat है, तो राइनक्स बगारा छोड़िए, और जील को लीजिए, कापी अच्छा product, एक डेसी मतलब Indian brand है, और एक कोई promotional वीडियो नहीं है, ठीक है, मुझे एक भी रूपिया जील नहीं बेजा है, और यह भी product मेरा कुट का पैसे से में खड़ित के आप लोगे साथ review share कर रहा हूँ, एक साल का, मैंने एक साल में जो review मतलब मैंने experience किया, वही में बताया, और कापी अच्छा product है, आप मेरा height देख सकतो, मेरा height है, पांच 9 inch, मेरा height है, और मेरा weight भी कापी heavy है, मतलब 100 kg के आसपास मेरा weight है, ठीक है, तो आपके हिसाब से आपको size भी मिलेगा, मतलब triple XL, 4 XL भी मिल सकता है, जील में, तो एक अच्छा बात है, अच्छी बात है, ठीक है, तो heavy size लोगों के लिए भी आपको raincon मिल सकता है, जो market में नहीं मिलेगा, online मिल सकता है, जील नहीं बनाया है, और कापी अच्छा काम कर र इसका जो quality है, इसका quality कापी भैतर है, आप 100% इसे ले सकतो, आँख बंद करके ले सकतो, कोई problem नहीं आएगा, तोरा बहुत इधर उधर होता रहता है, uses के research से, बट कापी अच्छा product है, मैंने एक साल से use कर रहा हूँ, कापी अच्छा product है, अब ले सकतो, इसका link description में दे द होगा, तो वीडियो को एई पर ही सावफ करते हैं, और मैं ऐसे ही unboxing और review का वीडियो बनाता रहता हूँ, प्लीज चैनल को जरू subscribe कीजिए, और वीडियो को लाइक कीजिए, और कुछ भी doubt तो प्लीज comment section में चरूर पूचेएगा, मैं चरूर आप लोग को answer दे दूँगा, तो चलिया मिलते हैं नेक्स वीडियो पे, जय हिंद, जय गारत.